तारे सितारे वम ग्रहन अक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और एश्टरो गुरुजी बताते हैं आपकी जन्मराशी का हाल मित्रो आज आपको हम बताने जा रहें देनिक राशी फल दिनांक 6 अक्टूबर 2024 रवी बार के दिन का तो आज के देनिक राशी फल के अनुसार आज शुब ग्रहों की द्रश्टी व चंद्रबल के प्रभाव से आज 12 में से 7 राशी वालों को कारी छेत्र में विसे सफलता के योग हैं इन 7 राशी वालों में आज है व्रशब, मिथुन, करक, कन्या, व्रश्चिक, मकर और कुम्भ राशी वाले लोग वहीं अन्य राशी वालों के अनुसार आज का दिन सामानने रहेगा तो मित्रो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने ही चैनल एश्ट्रो गुरुजी में यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकान को अवश्य दबाएं जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे आप नित्य का राशी फल नहीं नहीं ज्यान वर्धक जानकारियां हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें तो आज आश्विन मास शुकल पक्ष की तरतिया तिथी है रविवार का दिन है आज दिन की सुरुवात विशाखा नक्षतर से होगी और तुला राशी में चंद्रमा का संचरन होगा आज सुर्योदे प्रातः काल 6.16 मिनिट पर होगा और सुर्यास्त साम के 6.22 मिनिट से आरंबहु करके साम के 6.2 तक राहु काल रहेगा तो आज राहुकाल के दोरान आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय शुरू नहीं करें, इस समय अवदी में किसी भी नई वस्तू की खरीदारी करने से भी बचें, आज दिसा सूल रहेगा पश्चिम दिसा में, तो आज के दिन आप पश्चिम दिसा की और मुख करके, कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय शुरू नहीं करें, पश्चिम दिसा की यात्रा से भी आप बचें, यदि यात्रा करना आज आपके लिए अतियावशक हो, तो अपने इस्ट देवता की सरद्धा पुर्वक पूजा आरादना करके, या इस्ट देवता के नाम मंत् के 32 मिनिट तक सरवसरेष्ट वा शुब महुरत रहेगा, इस महुरत में आप कोई भी शुब मांगलिक वा नया कारिय आरंब कर सकते हैं, या किसी भी नई वस्तु की खरीदारी आप करना चाहते हैं, तो इस महुरत में आप कर सकते हैं, तो आप जानिए अपनी जन्म राश के लिए बहुती सचेत रहने का रहेगा, दिन भर कुछ न कुछ गतिविदियां आज चलती रहेगी, हर गतिविदी पर अपनी नजर आप बनाई रखें बहतर होगा, आपकी कारी चमता पर आप निर्भर करता है कि आप कौन सा कारिय जल्दी संपन न करेंगे, आप सी वार गिशाली अंक एक है, शुबरंग आपका गुलावी रंग है, आज आपको भागिका साथ 83 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है, प्रातहकाल इसनान करने के पश्चाद, भगवान विश्नु जी की पूजा करें, विश्नु सहस्त्र आपका पाट करें, दिन आपका शुब रहेगा, अगले राशी है व्रशब, व्रशब राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आपने लक्ष पर फोकस रखें, और ग्रह स्थिति आपको सकारात्मक परिणाम देने के लिए ततपर है, घर का माहुल नुकसान का कारण आज हो सकती है, और कारोबार में महतुपुर्ण अवसर आपको मिलेंगे, आज आपका भग्यशाली अंकनो है, शुब रंगा आपका सफेद रंग है, आज आपको भग्यकासाथ 85 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विशे शुपा इस प्रकार से है प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चात सूर्य नारण भगवान की पूजा करें, और आदी त्याय नमें इस मंत्र का जाप करें, दिन आपका शुप रहेगा, अगले राशी है मिथुन, मिथुन राशी वालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से है, कुछ नई उपलब दियां आपका इंतजार कर रही हैं, तो इस बहतरिन समय का उचित सदूपयोग अवश्च करें, और सामाजिक इस्तर पर भी आपको किसी अनुभवी की मदद से नई पहचान मिलने वाली है, इस समय विरोधी पक्ष भी आपके व्यक्तित्व के समक्ष हतियार डाल देंगे और आर्थिक पक्ष को लेकर कुछ चिंताएं आपकी हो सकती है, इस समय सही बजट प्लान बनाने की आवश्कता है, और कारोबार में कारे प्रणाली में समय के अनुसार बदलाव लाने से आपकी इंकम में बड़ोतरी होगी, आज आपका भाग्यशाली अंकसाथ है, और भगवान की पूजा करें और आदीत के हरदे इस्तरोतर का पाठ करें, दिन आपका शूप रहेगा, अगले राशी है करक, करक राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, आज कुछ वरिष्ठ लोगों से सानिद्य करने का आवसर मिलेगा, जो की करते समय, विशे सावधानी आज बरते, और व्यवसाई संबंदी कुछ नई योजनाएं आप बना सकेंगे, आज आपका भग गिशाली अंक आठ है, शुबरंगा आपका बादामी रंग है, आज आपको भग यकासाथ 81 प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विशे सिम्हर आशिवालों के अनुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा, कि दिन की सुरवात में कुछ उठा पटक रहेगी, लेकिन आपकी अनुसाशित दिन चरिया से गतीविधियां विवस्तित होती चली जाएगी, और उधार दिया हुआ पैसे की वापसी संभावी थे, को आज आपका भाग्यशाली अंकतीन है, शुबरंग आपका आस्मानी रंग है, आज आपको भाग्यशाली अंकतीन है, शुबरंग आपका आस्मानी रंग है, आज आपको भाग्यशाली प्रतिसत प्राप्त होगा, आज आपका विशे शुपा इस प्रकार से है, कि प्रातहक इसनान करने के पश्चाज सूरी भगवान को तामबे के पात्र से अर्ग देवें ओम आदी त्याइनमा इस मंतर का 108 बार जाप करें दिन आपका शुब रहेगा अगली राशी है कन्या कन्या राशी वालों के नुसार आज का दिन इस परकार से रहेगा आज दिन्चरिया में कुछ सकलात्मक बदलाव होंगे किसी वरिष्ट जन्द से सर्प्राइज गिफ्ट आपको मिल सकता है और काफी समय मितर जनों से मिलना जुलना खुशी परदान करेगा किसी के साथ चल रहे मनमुटाव आपकी विवेक और समझदारी से दूर होंगे जमीन जायदास से संबंदित कोई भी कारिया आज इस्थगित रहे तो बहतर होगा और बिजनेस को लेकर फायदे मन समय चल रहा है लेकिन कामकाज और काम करने के तरीके में थोड़ा बदलाव अवश्य करें आज आपका भाग्य साली अंक पांच है शुब रंगा आपका के सरिया रंग है आज आपको भाग्य कासां सत्तर प्रतीसत अपराप्त होगा आज आपका विशिश उपाई इस प्रकार से हिप्राताहकाल इस्नान करने के पश्चात सूरी भगवान की पूजा करें गुड का नेवेद्य अर्पित करके उसे गाई को खिलाएं दिन आपका शुब रहेगा अगली राशी है तुला तुला राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा तुला राशी के लोगों को आज जल्दबाजी में कोई फैसला लेना पड़ सकता है लेकिन घवराएं नहीं आपका फैसला उचित ही रहेगा आपको अपने आसपास के वातावरन में सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा और किसी नजदी की मित्र से मुलाकाद सुखद रहेगी दिन के पुरवार्द में कुछ कुछ प्रतीकुलता रहेगी पैसा आने से पहले जैसा सब कुछ हो जाएगा व्यवसाय में कोई भी नया काम सुरू करने से पहले उससे संबन्दित उच्चित जानकारी अवश्य प्राप्त कर ले तो आपको नुकसान नहीं होगा आज आपका भाग्यशाली अंकच्छे है शुबरंग आपका हरा रंग है आज आपको भाग्यकासान 84 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चाद सूर्य नारण भगवान को तांबे के पात्र से तीन बार अर्गे देवे ओम दिवाकराईनमा इस मंत्र का जाप करें दिन आपका शुब रहेगा अगले राषी है व्रश्चिक व्रश्चिक राषीवालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा पिछले कुछ समय से संतान पक्ष को लेकर कोई चिंता चल रही है तो आज उसके हल होने की भरपूर संभावना है और मित्रों और संबंदियों के साथ में मुलाकात के अवसर बनेंगे तथा विचारों का आदान प्रदान सुखद रहेगा धार्मिक और सामाजिक कारियों में आपका उचित योगदान रहेगा ध्यान रखे कि आपकी बातों से कोई आहत नहीं हूँ इसलिए बेकार की बातों को करने से अच्छा है अच्छे ही सब्दों का प्रयोग करें अच्छा व्यबाहर करें और बिजनेस के कारियों में सुधार होगा नया काम शुरू हो सकेगा आज आपका भग्यशाली अंकचार है शुब रंग आपका क्रीम रंग है आज आपको भग्यका साथ बहुत तर प्रतीसत प्राप्त होगा आज आपका विशे सुपाई इस प्रकार से है कि प्रातहकाल इश्नानकन्य के पश्चाद सूरिनारण भगवान की पूजा करें और आदित के हुरदे इस तरोत्रका पाठ करें दिन आपका शूब रहेगा अगले राशी है धनू धनूर आशीवालों के अनूसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि किसी अनुभवी व्यक्ति का मारगा दरसन आपको मिलेगा और कुछ सुखद अनुभवी हो सकेंगे किसी धार्मे कायोजन में जाकर आप सुकून सान्ती महसूस करेंगे युवा वर्ग की सफलता का कोई द्वार खुलने वाला है जिससे चिंता आपकी दूर होगी हाला की कामका चथा परिवार के बीच सामान जस्ते और तालमेल बना कर रखना आपके लिए चुनोती रहेगा और कारे स्थल पर अन्य व्यवसाईयों के साथ कुछ मद्भेत की स्तिती निर्मित हो सकती है इसलिए सोच समझ करके विवार करें आज आपका भाग्यशाली अंकतीन है शुब रंगा आपका आस्मानी रंग है आज आपको भाग्यका साथ 86 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है कि प्राताहकाल इस्नान करने के पश्चाद सूरी नारण भगवान को तांबे के पात्र में चंदन और लाल पुष्प डाल करके तीन बार अरग देवें ओम घ्रणी सूरी आइनमा इस मंत्र का जाप करें दिन आपका शूब रहेगा अगले राशी है मकर मकर राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा आज कहीं से धन प्राप्ती होने जैसी इस्तिती निर्मित होगी घर की देखरेक और साज सज्जा संबंदी कारिये में परीजनों के साथ विचार विमर्स होंगे और किसी नतीजे पर पहुँच पाएंगे प्रोफेशनल स्टडी के लिए प्रयासरत विध्यारतियों को एड्मिशन के योग है और आज जो है आप परीचतों के साथ संपर्क बिल्कुल नहीं बनाएं वन्ना आपका नुक्सान हो सकता है और व्यापार व्यवसाय में इस समय कुछ कठोर और महत्वपुर्ण निरने लेने की आवशकता है इससे आपको फाइदा होगा आज आपका भाग्यशाली अंक दो है शुवरंग आपका बादामी रंग है आज आपको भाग्यका साथ 96 प्रतिसत प्राप्त होगा आज आपका विश्य सुपाई इस प्रकार से प्रातहकाल इस्नान करने के पस्चाद सूरी नारण भगवान की पूजा करें ओम ग्रणी सूरिया इनमा इस मंत्र का 108 बार जाप करें दिन आपका शुब रहेगा अगली राशी है कुम्ब कुम्ब राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कि आध्यात्म के पत्व पर जो लोग अकरसर हैं उन्हें कोई उपलब्दी आज मिल सकेगी मानसिक सुकून बना रहेगा और कठिन से कठिन कारे भी आप अपने द्रड विश्वास से पूरे करने की छमता रखेंगे विध्यार्थी वर्कत था युवाओं का अन्य खास गतिविद्यों पर ध्यान केंद्रित होगा और आज खर्चों पर काबू रखना आपके लिए जरूरी रहेगा वरना ज़्यादा नुकसान आपका हो सकता है और कारोबार आदी में नए कारियों की सुर्वात आप कर पाएंगे उन्हें पूरा करने के लिए अत्यतिक मेहनत भी आपको करना पड़ेगी आज आपका भाग्यशाली अंकनो है शुवरंगा आपका केसर यारंग है आज आपको भाग्यकासा तीरियासी प्रतिसत अपराप्त होगा आज आपका विशेश उपाई इस प्रकार से है प्रातहकाल इस्नान करने के पश्चा सूर्य वगवान की पूजा करें गुड का नेवेद्य अर्पित करके अगली राशी है मीन मीन राशी वालों के नुसार आज का दिन इस प्रकार से रहेगा कुछ राजनेतिक अथवा प्रभावसाली लोगों से मुलाकात के योग है और आपकी लोग परिता के साथ साथ जन संपर्क का दाइरा बढ़ेगा प्रापर्टी खरीदना चाहते हैं तो आपका यह सपना पूरा हो सकेगा माता पिता का पूर्ण सहयोग वा आशिरवाद बना रहेगा और किसी भी तरह की उधारी अथवा लेन देन आज नहीं करें वरना आपका नुक्सान हो सकता है व्यवसाय में मार्केटिंग संबंदी कारियों को निप्टाने के लिए उचित समय रहेगा आज आपका भाग्यशाली अंकचार है शुबरंग आपका बादा मी रंग है आज आपको भाग्यका साथ 80% अप्राप्त होगा आज आपका विशेशुपा इस प्रकार से है मित्रों आशा करता हूँ कि आपको हमारी यह देनिक राशीफल की जानकारी पसंद आई होगी यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक वाशेयर अवश्य करें धन्यवाद जैस्री करश्न मित्रों फिर मिलेंगे